श्री गणेशाय नमः। स्वागत है आप सभी का मेरे H S Bhardwaj YouTube channel पर। दोस्तों, आज मैं आपको लौंग का बहुत ही चमत्कारी उपाय बताने जा रहा हूँ। यह उपाय आपको सकटचौथ यानी 21 जनवरी को करना है भगवान गणेश जी के सामने। जो भी आपके मन में कामना होगी वह मनोकामना आपकी अवश्य पूरी होगी। यह उपाय करते समय आपको जो आपके मन में कामना है वह बोलनी होगी। सकटचौथ वाले दिन सुबह उठ करके स्नान करें, उसके बाद में सूर्य देव को अर्घ दें। ओम सूर्याय नमः, भास्कराय नमः आदि मंत्रों को बोलते हुए। माघ मास में दीपदान का विशेष महत्व होता है। उसी प्रकार से माघ जो चतुर्थी होती है, माघ कृष्ण पक्ष की चतुर्थी, उसे सकटचौथ कहते हैं। इस दिन बड़ा योग बन रहा है, बहुत ही अच्छा योग बन रहा है। इस दिन अगर आप भगवान गणेश जी की पूजा करते समय अपनी मनोकामना बोल करके और लौंग का ये उपाय करते हैं, आपकी हर मनोकामना पूरी होगी। उसके साथ ही भगवान के सामने फल, नारियल और मीठा पान भी चढ़ाएं। आप सभी जानते हैं कि बिना लौंग के कोई भी पूजा नहीं होती, और अगर लौंग मनोकामना बोल करके किसी भी देवता के सामने चढ़ा दी जाए तो आपकी मनोकामना जरूर पूरी होगी। चढ़ाने का तरीका अलग होता है। गणेश जी के सामने किस प्रकार से चढ़ानी है वह ध्यान से सुनें। आपको 11 साबुत लौंग लेनी है जो फूल युक्त हो, फूल झड़ा हुआ ना हो उसका, और आटे का चौमुखी दीपक आपको अपने हाथ से बनाना है। यह उपाय करते समय आपको किसी को भी इस उपाय के बारे में नहीं बताना है। यह उपाय आपको जब आप शाम को कथा कर रहे हो, पूजा कर रहे हो, उस समय अपने हाथ से करना है। स्त्री पुरुष कोई भी कर सकता है। अक्सर जिसके प्रत्येक कार्य में रुकावट आ रही है, जिसको पुत्र प्राप्ति संतान प्राप्ति नहीं हो पा रही है, जिसके हर कार्य में कोई ना कोई विघ्न आ जाता है। बहुत से लोग ऐसे होते हैं जिनके कार्य बहुत जल्दी शीघ्र संपन्न हो जाते हैं, और बहुत से लोग ऐसे होते हैं जिनके कार्य में कोई ना कोई विघ्न आता है। इसलिए विघ्नहर्ता भगवान गणेश जी के सामने आपको यह उपाय करना है। यह उपाय अगर आप किसी को बताते हैं तो इसका कोई फल नहीं मिलेगा, यह गुप्त रूप से आपको करना है। गणेश चतुर्थी वाले दिन पूरे दिन व्रत रखें और यह लौंग आप गणेश जी के सामने रख के रखेंगे। फिर आपको क्या करना है कि जब यह उपाय करना है आपको शाम को कथा सुनते समय, उस समय आपको अपनी मनोकामना बोलनी है और 11 लौंग आपको अपने हाथ में लेकर के ओम गंगणपते नमः इस मंत्र का जाप करना है। ओम गंगणपते नमः इस मंत्र का जाप करना है और 11 लौंग आपको लेकर के या तो आम का पत्ता ले लें, या कोई दोना ले लें, या बड़ का पत्ता ले लें, उनके साथ में उसके ऊपर इन 11 लौंगों को रख करके भगवान गणेश जी के चरणों में रख देंगे। भगवान गणेश जी के चरणों में आपको रख देनी है करीबन 2 घंटे के लिए, और वहाँ पर एक दीपक भी आपको ऐसे जलाना है जो 2 घंटे तक जलता रहे। अगर संभव हो सके तो इस दिन एक माला, 2 माला या 4 माला श्री गणेशाय नमः मंत्र की जरूर जपनी है।
यह उपाय बहुत ही चमत्कारी है। जब आपका 2 घंटे पूरे हो जाएं, दीपक आप जलाते, तो इन लौंगों को उठा करके और किसी कपड़े में, हरे कपड़े में या लाल कपड़े में बांध करके अपनी तिजोरी के अंदर रख दें। भरपूर धन आएगा और हर मनोकामना आपकी पूरी होगी। और यह आप रखे रहने दें, 6 महीने के बाद फिर गणेश जी के सामने इसको अर्पण कर दें।